आयूर्वेदी कॉर्णर में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज के समय में खान पान पर ध्यान न देना भोजन का सही तरीके से न पचना और जरूरत से ज़्यादा चाई पीना गैस बनने के कारणों में सामिल है यदि आप भी गैस से होने वाली समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसे उपाई बताने वाले हैं जिनहें अपना कर आप गैस की समस्या को जर से खत्म कर सकते हैं गैस की समस्या को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए भले ही या दिखने में छोटी ही सी समस्या क्यों न हो लेकिन आगे चल कर या एक बड़ी बिमारी का कारण बन सकती है इसके लिए आपको इस समस्या को दूर करनी है तू सही दिन चर्या और सही डाइट का प्लान करना उपाईयों के बारे में जो बेहत असरदार साबित होते हैं दोस्तों गैस की समस्या को पूरी तरह से खत्म करने के लिए इसके सभी उपाईयों को जानना बेहत जरूरी है इसलिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें नमबर वन अजवाइन से करे इलाज दोस्तों गैस गैस्ट्रिक रस को स्रावित करता है और भोजन के पाचन में मदद करता है अजवाइन में एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लामेंटरी गुन भी बहुत अधिक होते हैं जो किसी बितरह की समस्या होने पर तुरंत रहत दिलाते हैं गैस की समस्या में पानी के साथ कॉपर और केल्सियम के अलावा जीरा में भरपूर मात्रा में एंटी ऑक्सिडेंट की मात्रा होती है इस कारण आयूरवेद की द्रिष्टी से भी जीरा बेहत फाइदेमंद होता है जीरा पानी गैस्ट्रिक या गैस की समस्या को दूर करने का सबसे अच्छा और बहतरीन घरेलू उपाय है जीरा में ऐसे पॉस्टिक तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे लार ग्रंतियों को उत्तेजित करते हैं इससे भोजन ठीक तरह से पज जाता है और पेट से संबंधित बिमारी नहीं होती या पेट में अधिरिक्त गैस के निर्मान को भी रोकता है जीरा पानी बनाने के लिए सबसे पहले एक चम्मत जीरा लें और इसे दो कप पानी में 10-15 मिनट तक उबाल कर इसे भोजन करने के बाद पिए इससे आपको गैस की समस्या में काफी मदद मिलेगी गैस की समस्या को दूर करने के लिए इसके उपाय अचूक है 3. हिंग का करें इस्तेमाल कई बार बिमारियों को दूर करने में एंटी वाइरल गुनों से भरपूर हिंग बहुत असरदार माना जाता है इसने विटामिन केल्सियम तो होते ही है साथ ही साथ इसमें एंटी ऑक्सिडेंट गुन भी उपस्तित होते है गैस की समस्या को दूर करने के लिए हींग एक रामबान इलाज के रूप में माना जाता है आधा चमच हींग को हलके गर्म पानी में मिलाकर पीने से पेट में गैस बनना कम होता है दोस्तों हिंग गैस से होने वाले प्राब्लम से हमें तुरंद निजाद दिलाने में मदद करता है इस से तुरंद पेट भी साफ हो जाता है और गैस की समस्क्या से राहत भी मिलती है या बोजन को पचाने में भी लापकारी होता है नमबर 4 अद्रक भी कर सकता है गैस को ठीक जी हाँ दोस्तों सही सुना आपने अद्रक का इस्तेमाल कई रोगों में किया जाता है क्योंकि अद्रक में कई ऐसे तत्वों मौजूद होते हैं जो किसी भी तरह की बिमारी को जड़ से उखाड फेकने की ताकत रखते हैं ताजा अद्रक का इस्तेमाल आप पेट के गैस को दूर करने के लिए भी कर सकते हैं गैस में राहत पानी के लिए आपको एक कप गर्म पानी में ताजा अद्रक के टुकडे डाल लेने हैं और इसके बाद अच्छी तरह से इन्हें उबाल कर हलका गर्म करने के बाद इस पानी को पीने से गैस की समस्या से आपको काफी रहत मिलती है नमबर फाइफ बेकिंग सोडा और नीम्बू का रस भी है फाइदे बन्थ गैस की समस्या को दूर करने के लिए सबसे अच्छे और बेहतरीन उपायों में सामिल हैं बेकिंग सोडा और नीम्बू के रस जी हाँ दोस्तों आयूरवेदिक एक्सपर्ट्स का मानना है कि एक चमच नीम्बू का जूस और आधा चमच बेकिंग पाउडर का बना हुआ घोल पीने सेव गैस की समस्या को दूर करने में तुरंद मदद मिलती है ऐसा करने से गैस की समस्या बहुत कम परिशान करती है दोस्तों एक्सपर्ट्स का मानना यह भी है कि काली मिर्च बिगड़े हुए हाजमा को बनाने में महत्वपोर्ण भूमिका निभाता है आयूर वेदिक एक्सपर्ट्स के मताबिक अपने डाइट में रोजाना काले मिर्च का सीवन करने से गैस की समस्या तो खत्म होती ही है साथ यसाथ वह जड़ से समाप्त हो जाती है नमबर सेवन मसालेदार और तले हुए भूजन से दूर रहें दोस्तों गैस की सबसे बड़ी समस्या मसाले या फिर तले हुए भूजन को खाने से होती है क्यूंकि इस तरह का खाना हमारे सरीर को पचाने में बहुत लंबा समय लगा देता है इसलिए इस बीच हमें गैस की समस्या हो जाती है हमारी लिए यह बात समझना बेहत जरूरी है कि हमें जितना अधिक हो सके हेल्दी खाना खाने की कोशिश करनी चाहिए दोस्तों, गैस की समस्या कई बार अचानक सुरू हो जाती है और सिती कभी-कभी ऐसी हो जाती है कि उसे संभाल पाना मुस्किल हो जाता है ऐसे समय में बिना वक्त गवाए और बिना कोई रिस्क लिए डॉक्टर से इलाज करवाना ही बेहद आवस्यक है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर से चेक अप जरूर करवाले अगर आपको आज की या वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ वाटसेप ग्रूप पे सेयर करना ना भूले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे रोचक जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब पर बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आपको हर नए जानकारी और नए नोटिफिकेशन एवं अपडेट्स मिलते रहें हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद